Hello everyone, welcome back to my channel. आज के वीडियो में हम बात करेंगे Winter diarrhoea के बारे में। बच्चों को सर्दियों के मौसम में दस्त होने का क्या कारण होता है, कैसे इससे हमको बच्चे को बचाना है और किन बातों का ध्यान रखना है कि ये डायरिया बच्चे को हो ही ना विंटर में स्पेशली। क्योंकि मेरे पास इससे रिलेटेड बहुत सारे कमेंट आ रहे थे, मैसेज आ रहे थे कि मैडम हमारे बच्चे को सर्दी में जो है वॉमिटिंग हो रही है, दस्त लग रहा है, तो इसका क्या कारण होता है और कैसे बच्चे को बचाना है। देखिए क्या होता है कि सर्दियों में बच्चे को जब दस्त होते हैं तो बार बार बच्चे को धोना भी होता है, कपड़े भी चेंज करने होते हैं क्योंकि उसको बार बार दस्त आ रहे हैं। तो ऐसे में दस्त के साथ बच्चे को कोल्ड होना, कफ होना, खांसी, जुकाम, बुखार होना, पेट में दर्द होना, उल्टियाँ आना, ये सारी प्रॉब्लम बढ़ जाती हैं। डायरिया होने का कारण होता है वायरल इन्फेक्शन। वायरल इन्फेक्शन जैसे आप अगर सफाई का ध्यान नहीं रख रहे हैं, बच्चे के हाथ नहीं धुले हैं खाना खाने से पहले, या फिर आप बच्चे को खिला रहे हैं तो आपके हाथ साफ नहीं है, हैंड वॉश नहीं है आपके, प्लस हाइजीन मेंटेन करके नहीं रख रहे हैं, या फिर बच्चे को पानी आपको उबाल के देना चाहिए, काफ़ी स्वच्छ पानी आपको बच्चे को देना चाहिए। बच्चे को आप कहीं पे भी जो खुला खाना होता है, ठेले वाला खाना होता है, इस तरह का खाना आप बच्चे को दे दे रहे हैं, या फिर बच्चे को मौसमी चीज़ें आप नहीं दे रहे हैं। जैसे आपको हर मौसम में मौसमी चीज़ें बच्चे को देनी चाहिए, जो बिना मौसम की चीज़ें हैं वो नहीं देना चाहिए, तो उनसे भी काफ़ी ज़्यादा इन्फेक्शन जो है वायरल इन्फेक्शन होने के चांसेस बढ़ जाते हैं, जो कि बच्चे को दस्त यानी कि डायरिया कॉज करा सकते हैं। तो किन बातों का ध्यान रखना है जिससे कि ये चीज़ आगे ना बढ़े, बच्चे को ठंड ना लगे, उससे कोल्ड ना हो, कफ ना हो, पेट में दर्द ना हो। तो सबसे पहले जब बच्चे को डायरिया हो रहा है तो सबसे पहले आपको ध्यान रखना है कि बच्चे को जितना भी वो पानी निकाल रहा है, क्योंकि डायरिया जब होगा तो उसके साथ उल्टी भी बच्चे को आएगी, पेट में दर्द भी होगी, बच्चे को कोई चीज़ खाने का मन नहीं होगा। तो आपको क्या करना है कि बच्चे की पानी की पूर्ति करनी है, क्योंकि जो भी बच्चा खा रहा है वो निकल जाता है। तो ऐसे में बच्चे को, बच्चा अगर जैसे आपने अभी पानी पिलाया और बच्चे ने फिर से उल्टी कर दी, फिर से Loose motion उसको हो गए, तो फिर से आपको सिप सिप करके पानी बच्चे को देना है, या फिर चम्मच से, छोटा बच्चा है तो चम्मच से आपको पानी देना है। ओ आर एस आप भी आप दे सकते हैं, ओ आर एस सबसे बेस्ट होता है डायरिया के समय, दस्त के समय ओ आर एस आप दीजिए। अगर ओ आर एस आप नहीं दे पा रही हैं तो घर पे आप ओ आर एस बना लीजिए, उस पर मेरा ऑलरेडी वीडियो है, वो आप देखिए ओ आर एस कैसे बनाना है। यानी कि शरीर में उसकी पानी की कमी नहीं होने देना है, ग्लूकोज की कमी बिल्कुल नहीं होने देना है, नहीं तो बच्चा काफ़ी सीरियस कंडीशन में भी आ जाएगा अगर बच्चे को लंबे समय तक ऐसा चलता रहा तो। तो बच्चे को आप सिकंजी भी दे सकते हैं, कुछ बच्चे ओ आर एस पसंद नहीं करते तो सिकंजी आप दे दीजिए, या फिर बच्चे को छाछ दे दीजिए, हल्का गुनगुना करके छाछ दीजिए, क्योंकि ठंड है, ठंड के मौसम में बच्चे को कफ ना हो, खांसी ना हो, इसलिए बच्चे को थोड़ा गुनगुना करके छाछ आप दीजिए। आप डॉक्टर को भी ज़रूर दिखाइए, ट्रीटमेंट लीजिए पूरा।
जिससे कि बच्चा जल्द से जल्द सही हो जाए। देखो, सही होने में चार से पाँच दिन लग जाते हैं। ऐसा नहीं है कि आज ही आप घरेलू उपाय कर रहे हैं या फिर आज ही आप डॉक्टर को दिखा रहे हैं, आज आपने दवाई दी बच्चे को तो आज ही सही हो जाएगा, ऐसा नहीं है। बच्चे को चार से पाँच दिन सही होने में लगते हैं, बच्चा धीरे धीरे सही होगा। अब क्या होता है कि जब बच्चे को दस्त लग जाते हैं तो उसमें जो है बच्चे को जो है साथ में कफ होना, खांसी होना, पेट में दर्द होना, बुखार आना, ये सब चीज़ें कॉमन हैं। देखिए, आपको पहले से ही ध्यान रखना है कि बच्चे को ठंड ही ना लगे और बच्चा जो है इन्फेक्शन के चपेट में ही ना आए। इससे कैसे बचाएं बच्चे को? बच्चे को आपको हमेशा ध्यान रखना है, छोटा बच्चा है तो उसको बिल्कुल रैप करके, यानी कि अच्छे से कपड़े से लपेट के, कंबल से लपेट के ही बच्चे को सुलाना है। हाथ में दस्ताने होने चाहिए। छोटे बच्चे क्या करते हैं कि बार बार उंगलियां मुंह में डालते हैं और हाथ बच्चे एक तो बार बार कहीं खिलौनों में, टॉयज़ में लगाए रहते हैं और वो हाथ जो है बच्चे के इन्फेक्टेड हो जाते हैं और उसी को बच्चा मुंह में डालता है तो ये दस्त की समस्या को बढ़ा सकता है। और जो भी बच्चा यूज करता है ऐसी चीज़ें, उनको साफ़ सुथरा रखना है। बिल्कुल बच्चे के आसपास जितनी भी चीज़ें हैं वो बिल्कुल साफ़ होनी चाहिए। जो भी खिलौने हैं उनको आप सैनिटाइज कीजिए, उनको सफाई से रखिए जिससे कि बच्चे को डायरिया ना हो। नाखून बच्चे के जो हैं वो लंबे ना रखिए जिससे कि गंदगी जो है बच्चे के मुंह में ना जा पाए। और एक और चीज़ जो कि बहुत आपको ध्यान रखनी है वो है कि बच्चे को हमेशा गर्म करके रखना है। जैसे बच्चे को सुबह भी आपको मालिश करनी है, शाम को भी आपको बच्चे को मालिश करनी है। मालिश किस तेल से करनी है वो कुछ दिन पहले ही वीडियो मेरे चैनल पे आया है, वो ज़रूर आप देख सकते हैं कि सरसों के तेल और लहसुन से आप जो है बच्चे की मालिश किस तरह से कर सकती हैं। सरसों और लहसुन के तेल से आप बच्चे की मालिश करेंगे तो किस तरह से ये बच्चे को गर्म रखेगा और किस तरह से बनाना है इस तेल को, तो वो वीडियो आप ज़रूर देखें, आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा। रखें और इन दो चीज़ों का अगर आपने पूरी सर्दियों में ध्यान रखा तो बच्चे को कोई इन्फेक्शन नहीं होगा, बच्चे को इन्फेक्शन नहीं होगा तो डायरिया भी नहीं होगा अगर इन चीज़ों का ध्यान रखा। साथ में रोटा वायरस का वैक्सीनेशन लगाना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है बच्चे को, क्योंकि ये एक तरह का काफ़ी जानलेवा जो है दस्त होता है, डायरिया होता है, तो इससे बच्चे को आपको बचाना है। रोटा वायरस का वैक्सीनेशन ज़रूर लगवाएं बच्चे। सो आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद करती हूँ इस वीडियो ने आपकी हेल्प की होगी। अगर अभी भी कोई डाउट है, कोई सवाल है आपके मन में तो नीचे हमें कमेंट में लिखिए, या फिर और किसी टॉपिक पे आप वीडियो चाहते हैं तो वो भी हमें नीचे लिखिए। सो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, साथ में बेल आइकन को भी हिट कर दीजिएगा जिससे कि जो भी हम आगे वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे, आपसे वीडियो मिस ना हो, क्योंकि ऐसे हेल्पफुल टॉपिक हम हमेशा अपने चैनल पे लेके आते हैं। हम मिलते हैं आपको अपने नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thanks for watching, take care, bye.